हेलो एंड welcome और आज बात करेंगे हम shafali verma की, जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में जबरदस्त DEBUT किया। हालांकि सब इस बात से थोड़े से दुखी जरूर हुए जब वो 96 पर आउट हुए कि यार 100 मिस हो गया, और अगर 100 करती तो DEBUT पर भारतीय विमेंस टीम से 100 करने वाली पहली खिलाड़ी बनती और यंगेस्ट भी बनती जो टेस्ट इतिहास में 100 लगाती। लेकिन जबरदस्त पारी, उससे भी शानदार इनकी कहानी रही है, तो थोड़ी बात उस पर करेंगे कैसे 10 साल की शेफाली को सचिन तेंदुलकर ने इंस्पायर किया कि भाई मुझे भी क्रिकेट खेलना है, मुझे भी ऐसा ही कुछ करना है कि लोगों की इतनी भीड़ लगे, चाहे ग्राउंड के अंदर हो चाहे ग्राउंड के बाहर हो, जिक्र सिर्फ सचिन तेंदुलकर का हो रहा था। तो shafali verma ने उस दिन सोचा था कि मुझे भी ऐसा ही कुछ करना है। इस टेस्ट मैच पर बात करें तो शेफाली का DEBUT था, सिर्फ 17 साल की उम्र, पहले हाफ सेंचुरी जड़ती हैं, ये कारनामा करने वाली वो नौवीं खिलाड़ी होती हैं भारत की तरफ से, और जो पिछली थी उनकी, उनसे उनकी जो पार्टनर थी उन्होंने कारनामा किया था इससे पहले 2014 में स्मृति मंधाना ने England के अगेंस्ट ही उनकी भी हाफ सेंचुरी आई थी, और आज यहां पर भी वही उनकी पार्टनर थी। और देखिए स्मृति और शेफाली का जो साथ है काफी, जब से इनकी जोड़ी बनी है इंटरनेशनल क्रिकेट में काफी रिकॉर्ड्स इन्होंने अपने नाम किए हैं। सबसे पहला जिक्र जो शेफाली का वर्ल्ड क्रिकेट में हुआ था तब हुआ था जब 15 साल की उम्र में शेफाली ने भारत की तरफ से मेंस विमेंस दोनों क्रिकेट मिलाकर वो यंगेस्ट हाफ सेंचुरियन बनी थी। न्यूजीलैंड के, सॉरी माफ करिएगा, वेस्ट इंडीज के खिलाफ वो मुकाबला था। उस मुकाबले में भी पार्टनर थी उनकी स्मृति मंधाना, उन्होंने पार्टनरशिप लगाई थी 143 रन की, जो कि भारत के लिए रिकॉर्ड था। आज जो उनकी पार्टनरशिप हुई है यहां पर भी रिकॉर्ड बना है एक सौ सड़सठ रनों की। ये भारत की तरफ से सबसे बड़ी ओपनिंग साझेदारी रही। हालांकि उसके बाद टीम इंडिया की स्थिति इस मैच में थोड़ी खराब जरूर हुई और शेफाली जिस वक्त पर बल्लेबाजी कर रही थी, जिस तरीके से वो बाउंड्रीज लगा रही थी, लग रहा था कि पूरी तरीके से डोमिनेट करेंगी, 100 भी करेंगी और भारत बहुत मजबूत स्थिति में होगा। इस पारी के दौरान भी जो अलग-अलग रिकॉर्ड्स उन्होंने अपने नाम किए, तो DEBUT पर भारत की तरफ से ये सबसे बड़ा स्कोर है विमेंस क्रिकेट में। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड है चंद्र चंद्रकांता कौल के नाम पे था, जिन्होंने 1995 में अगेंस्ट न्यूजीलैंड ये रिकॉर्ड उनके नाम था, 76 रन स्कोर करे थे, माफ कीजिएगा 75 रन स्कोर करे थे, और आज 96 रन करके शेफाली ने ये रिकॉर्ड अपने नाम किया। पारी में उन्होंने दो छक्के भी लगाए हैं जो टेस्ट हिस्ट्री में जॉइंट है, जॉइंट हाईएस्ट किसी भी विमेन क्रिकेटर द्वारा लगाए गए, तो ये रिकॉर्ड उनके नाम रहा था। अब ये जर्नी कहां से शुरू होती है? जैसे मैंने शुरुआत में जिक्र किया था कि 10 साल की उम्र में शेफाली एक रणजी मुकाबला खेल देखने जाती हैं, जहां पर सचिन तेंदुलकर एक्शन में थे। लाहली में जो ग्राउंड है, आखिरी मुकाबला सचिन के करियर का वो हरियाणा के अगेंस्ट खेल रहे होते हैं। शेफाली अपने पिताजी के साथ, जिनकी क्रिकेट में बहुत दिलचस्पी है, वो वहां पर जाती हैं, वो देखती हैं और उस दिन अपने पिताजी को ये कहती हैं कि मुझे भी ऐसा ही कुछ करना है, मुझे भी क्रिकेट खेलनी है। उसके बाद उन्होंने जिस तरीके से क्रिकेट जर्नी रही, लगातार खेले। रोहतक से वो आती हैं जहां पर उतना ज्यादा कल्चर नहीं है, और कभी ये भी हुआ था कि उनको अपने बाल इसलिए कटाने पड़े ताकि वो लोग उन्हें एज लड़का समझे और वो क्रिकेट खेल पाएं, क्योंकि उस तरीके से एक्सेप्टेंस नहीं थी कि लड़की क्रिकेट खेलेगी। लेकिन उसके बाद शेफाली ने जो हरियाणा के लिए लगातार परफॉर्मेंसेस करी, डोमेस्टिक में अपना नाम बनाया। 2018-19 का सीजन सबको याद आता है जब शेफाली ने बड़े बड़े रन्स लगाए, सौ लगाए, फिर उसके बाद विमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज में उनकी परफॉर्मेंस, इन सब में एक जो नाम है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उनके पिताजी तो थे ही, लेकिन अश्विनी कुमार जो उनके कोच रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने शेफाली को संभाला, शेफाली के गेम को और ज़्यादा बेहतर किया और लगातार वो हमेशा कहती हैं कि भाई हरियाणा क्रिकेट एसोसिएशन और अगर अश्विनी सर का वो साथ नहीं रहता तो उनकी जर्नी इस तरीके से नहीं आती। 2019 में विमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज के बाद उनका टीम में सिलेक्शन होता है। पहली सीरीज साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट उतनी ज़बरदस्त नहीं रहती, लेकिन वेस्ट इंडीज जब वो जाती हैं वहां पर वो रिकॉर्ड हाफ सेंचुरी, जहां पर वो youngest to score half century from India बनती हैं। फिर उसके बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप देखा हमने किस तरीके से उनकी परफॉर्मेंस थी, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस। पूरी दुनिया में एक बारी बात हुई कि भाई इस तरीके की एक्साइटिंग खिलाड़ी जो हैं वो जितना रोमांच लेकर आती हैं मैच में, उसकी सबने चर्चा करी, उनकी हिटिंग एबिलिटी की बात होती है। लेकिन कुछ समय पहले जब उन्हें वनडे से बाहर रखा गया तो उस पर भी सवाल हुए। शेफाली निराश नहीं हुई, उन्होंने अपने गेम पर काम किया। शॉर्ट बॉल उनकी एक वीकनेस मानी जाती थी, उस पर उन्होंने काम किया लगातार। उन्होंने ये बताया कि कैसे मुझे बेहतर होना है, एक बेहतर खिलाड़ी बनना है। मैं जो है, मैं भी एक बारी शेफाली के घर गया था, उनसे जब मिलने गया था, स्टोरी करी थी एक, जब उन्होंने ये हाफ सेंचुरी लगाई थी, जब वो यंगेस्ट बनी थी और उनके साथ क्रिकेट खेलने की भी अपॉर्चुनिटी मिली, तो उस दिन जो उनका स्पेशल टैलेंट था देखने को मिला था कि भाई क्या ज़बरदस्त एबिलिटी इस खिलाड़ी में है और जिसका आज पूरी दुनिया जो है एक तरीके से वो एक्सपीरियंस भी कर रही है, जो एबिलिटी है शेफाली की। तो ये शेफाली की कहानी रही है तमाम। कुछ समय पहले वनडे टीम में जगह नहीं बन रही थी, लेकिन शेफाली से जब मेरी बातचीत हुई थी उस वक्त उन्होंने कहा था कि मुझे भारत को वर्ल्ड कप जिताना है, T twenty world cup final तक जरूर पहुंचा है, लेकिन फाइनल में उस तरीके के भारत को रिजल्ट्स नहीं मिले। अब 50 ओवर वर्ल्ड कप भी आगे है, टेस्ट में उनकी शुरुआत जबरदस्त हुई है। अब भारत को कुछ समय में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भी एक डे नाइट टेस्ट खेलना है। उम्मीद है जो शतक आज रह गया वो जल्द ही आएगा और उनकी परफॉर्मेंसेज इसी तरीके से रहेंगी। और जो उन्होंने कहा था कि भाई मेरा अल्टीमेट गोल है, मुझे भारत को वर्ल्ड कप जिताना है और जो वर्ल्ड कप का इंतजार है वो खत्म होगा। तो ये थी shafali verma की पूरी कहानी। आप भी इस पर अपनी राय रखिए और आप बताइए कि कैसे आप देखते हैं इस खिलाड़ी की ये कहानी जो हमने बताई, कैसे सचिन को देखकर इंस्पायर हुई, काफ़ी हर्डल्स देखे, उस तरीके से एक्सेप्टेंस नहीं था कि लड़की क्रिकेट खेल सकती है, बॉयकट तक कराना पड़ा और कहीं कहीं पर ऐसा भी हुआ था जहां पर उन्होंने अपने भाई की जगह लड़का बनकर खेला और ऐसी परफॉर्मेंस दी कि लड़कों के बीच मैन ऑफ द मैच वो बनी। क्योंकि लड़कों की मैंने बात करी इसलिए मैंने कहा कि man of the match, player of the match यानी उन्होंने अपने नाम किया। और साथ ही साथ जो मैं बात कर रहा हूं उनके साथ जब मैंने क्रिकेट खेला था, जब मैं ट्रेनिंग के लिए गया था श्री राम नारायण क्रिकेट क्लब, वहां पर वो लड़कों के साथ ट्रेन करती हैं और इसका उन्होंने बहुत क्रेडिट भी दिया है कि लड़कों के साथ खेलने से उनका गेम इंप्रूव हुआ है। अभी भी ब्रेक के वक्त उन्होंने जो हरियाणा की मेंस टीम है सीनियर खिलाड़ियों के साथ प्रैक्टिस की थी, जिससे उनके गेम में ये निखार आया है। तो ये थी पूरी शेफाली की कहानी। अपना फीडबैक जरूर दें, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और शेयर करें।